कि स्लिधिंगी रीक से अप्रप्षर्ण में में रिटाश्य कि प्रक्रिया इसके बाद करेंगे हैं कि नाटक पर नाटक की दृश्य कावलों है जो अन्य विद्हाओं से अलग है साइंटेगी हरे तो सब Jersey सब्सक्राइब किरbas Comoda किस तरह के उसके बाद करें नाठग के तत्व पथी शेश हैं मैं करता के बार्त की बार्क हान की तत्व की इसके लreshा जिए अओ अब नाटक को दर्श्यकावी अहां गया है अन्युद है जैसे की कबता है कहानी है जिसे हम पढ़ सकते हैं सून सकते हैं लेकिन नाटक अन्युदाव से किस्तर से अलगे कि इसे अप देख सकते हैं तो इस इस बूर की वज़न से एक देखने का गूर इसमें एड होता है इस वज़न से नाटक अन्युदावों से अलग है और रूचक भी है तो नाटक को समझने के लिए जो नाटक का रहा इसको जरू है कि नाटक के तत्व का खयाल रखे लोगे नाटक के तत्व का सही तरह से पालर हुआ है तो नाटक गुद्कृष्ट को भी का बंदा है तो नाटक के लिए क्या जरूनी है तो आप नाटक के तत्व की बात करें समय का बंदा है नाटक में बेहत जरूरी तत्व यह है कि उसमें समझ सीमा का खयाल रहा है नाटक वैसे कहा जाता है कि तील अंग का होना चाहिए यानि तील दरश्यों होनी चाहिए उसमें और विरीवग्तिंद्रश्यों होनी चाहिए और एक अंग होग को और तालीस मीट से ज्यादा बड़ा नहीं होना चाहिए कि इस तरह से पालत अपना होता है कि जो भी पाटक है कि इसको का है तो इसको की रूची कितने समय तक रहती है नाटक देखने की इसको कि इसको भी इसको कितना देख सकते हैं कितना समय इनाटक चले तो सफल रूप से रूप्त होगा तो इसमय का बंदन इसमें बहुत बढ़ी चीज है तो पहला तक नाटक का है समय का बंदन दूसरी जो विदाया है, कहानी हो करता हो, उसमें कोई समय की सिमा नहीं हो, एक मिलट दो मिलिट, पाँच मिलिट, दस पत्रा मिलिट या इक गल्टा को गल्टा हो जगता है, लेकिन नाटक के लिए समय सिमा जरूरी है, दूसरी आप बात करें कि समय को जाहिए रखती है, कहा इस समय मर्यादा में नाटक को हमें खर्टब करना चाहिए, समय का बंदों दूसरा है शब्द, सवाल ये भी होता है कि नाटक में शब्दों का क्या महत्त है, तो शब्द बहुत ही अहम है, जहां नाटक में एक-एक शब्द हम देखते हैं इंदी सिमा वगिरा में, उभी इस तरह से नाटक ही है, तो एक-एक शब्दों का कभी महत्त होता है, जहां सीजे बात शब्द से उकर रहे हैं कि उसका व्यंग अर्थ, उसका अंदरुनी जो रहष्य अक्मत जो शब्द होता है, अर्थ होता है, वो अलग होता है, यहां शब्दों की महिमा है, इसका content, खथावस्का, उसका प्रारम, मद्द्य और बद्ध, नाटक्त कर्कों शही रूप से बनाना चाहिए, वो कहानी को एक logical sequence में होना चाहिए, और यह भी बदा जाए ग्रहा है, कि कच्चे इसकी content है ना, कहानी है, वो चाहिए गुद्धकाल की हो, या भविश्यकाल को इस जो होता है, रजुबधियता होती है, तो वर्तमारकाल नहीं होती है, तो कथानक या कच्चे जो है उनाटक का, वो प्रारम, बद्ध, वर्त, सब देख करके, देश का वातावर्त देख करके बनाना चाहिए, इस पर सम्भाई सुमा का भी खायर रखना चाहिए, next, क्या है, तो हमने कहानी का पाट जब पड़ा, तो भी हमने देखा, कि सम्भाई का भी वहम है, सम्भाई से क्या होता है, चरिक्त्र का उध्याटन उनता है, चरिक्त्र का उध्याटन उनता है, चरिक्त्र का उनता है, चरिक्त्र का उनता है, सम्भाई के जिए कहानी और दिस इस तरह से नारेशन को कर सकते हैं, लेकिन यहां पर नारेशन भी होता है, यहां समवात की जईए भी आने वानी गतिवीजी के बारे में समवात की जईए करेक्टर बता देते हैं, समवात की important है, समवात हावभाओ के साथ में पृस्तित होते हैं, उसमवात नाटक में कापी रहें रोल हैं कि द्वन्द, द्वन्द यानि अपेंडाव या टक्राव कि यहां लूविज में देखते हैं, कि जहां अच्छा ही और गुराई के पीछ में द्वन्द या टक्राव वो होगा, तो क्या होगा, नाटक रूशी कर बनेगा, इंप्रेश्टिक बनेगा, तो पाठक या दिवे देखने वाले, उनको इच्छा दिलिए, कि नहीं यह हमें देखना है, इसमें अब क्या होगा, कैसे खक्रा होगा, कौन चितेगा, अच्छाई की जीत होगी, पुरा तो यह सब द्वंद का मुला जरूरी है, इसके बाद चरित्र योधिना, नाटक कार, कोई भी अपने नाटक में चरित्र होता है, जो केरेक्टर होता है, उनको उप्युक्त, या प्रौपर समवाद के जरिये, या उसकी एक्षण के जरिये, या चरित्र चित्रण होता है, तो चरित्र योधिना, नाटक कार को सही उसे बलानी चाहिए, जिसमें जो हीरो है, उसमें अच्छाई के गोल हो, और बलाई के गोल हो, और जो विलन है, जो बुराई वाला है इसा, तो उसका भी करेक्टराइजर्जर्शिन प्रौपर रूपर रूप में नाटक कार को बश्यारोद की बाद लेन बश्यारोद की बाद बाशा शिर्गु बाद श्युक्टर उप लेंगजिए, तो वो क्या होना चाहिए, तो देशकल के हिसाब से अगर अगर तुणानी की कहानी है, उसका नाटक बना रहे, तो उसमें बाशा भी वो जबाने की उस कद्क्टर् जो भी हमें लगे कि traditional कोई language है तो भी अगर को कहानी के लिवाने ही जुचापने तो भासा भी रग सकते है ऐसा जरूरी कि बहुत भारी बत्रब वाली जो भासा है हो उसक्तों वाली ना हो ऐसा जरूरी के लिए जरूरी है कि माहुल पांसा है देशकाल बातावार किया द्वन वह क्या करता है जो भी characters होते हैं उनको उनके भावों में उनकी जो भावनाई जो पता प्रदक्सित करनी है उसमें द्वनी जोजना या बेर्डाउन दूदिक है वह काफी असर करता है एफेक्ट करता है उसके बाद करें वेश कुशा जो वेश कुशा अगर बिना वेश करता है तो इसके लिए चलूगी है कि कहानी और करदार के हिसाब से प्रॉपर भेश कुशा उनकी बेशिती होना चाहिए उसको सिद्ध करता है आगे बढ़ता है उसका विकास करता है तो वेश कुशा का खया ज़ना जलूगी होता है इभी नाटक में अहम है उसकी बाद रंदमंचियता रंदमंचियता मतलब की अभिनाई एक्टिंग चाहिए कैसा भी है तब अच्छा हो बुरा हो लेकि वहाँ पर उसको दिये गए सब्वाद उसको दिये गए स्क्रिप्ट के आधार पर अगर रंदमंचियता होगी यानि मंचन उतार श्टिंग पर तो वो अहम है क्योंकि अगर एक्टिंग नहीं है सही तो लोग से एक्टिंग नहीं करेंगे चाहिए कितना भी अच्छा अभिनेता हो अभिनित्री हो लेकिन नाटक में जो भी उसको अभी नहीं करना है जो भी किर्दार निबाना है उसमें उसको गड़ जाना होता है उसमें तली हो जान से जो कहानी की डिवान है, उसका सही रूप से रजोपचियता होनी चरूई है, तो ये तक्वे जो है नाटक के लिए बहुत अहन है, परिक्षा में इस तरह के सवार कुछे जाते हैं, नाटक में समय का बंदल कंगी हुए है, या पर शम्द की अहिएत क्या है, संतने का इंस में प्रोड़नस क्या है, नाटक में सहुआत कROइबनस क्या है, दोद का क्या है, या नाटक अमयों दाहों से अलग इस शुक है हो, तो इस तरह के सवाल परिक्षाय कुछे या सुने हैं, मैं इसके साथ आपको पीडियम पाई की बही रहा हूँ, आप गुरूप में देख दिए और आपसे दिवेतन हैं कि ना तक कि इन पीडियम पाई को पढ़े और समझे, अच्छे से पढ़ाई करे, धन्यवाद